वंदे मातरम साथियों, this is BK Mishra and you watching BK twenty four H Mishra. मित्रों, Bihar board class tenth model paper set 2022 के लिए ये मॉडल सेट हमारा हिंदी के लिए तीसरा होगा, क्योंकि इससे पहले then and there मैंने दो कंप्लीट कर लिया। सिर्फ हिंदी की क्यों बात करें, संस्कृत से भी दो, साइंस से भी दो मैंने सेट करा चुका है। अगर नहीं देखे तो जाइए देख लीजिए। रही बात सब्जेक्टिव का, तो उसका भी ए टू जेड सभी का वीडियो मैंने बना रखा है, प्लेलिस्ट भी बना रखा है, जाइए उसे भी वॉच कीजिए, क्योंकि मेरा मानसा और लक्ष्य जो है वो आपका एग्जाम में 400 प्लस हर हाल में पूरा कराने का लक्ष्य है। और इसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने होंगे, 100 होंगे। ये मॉडल सेट 3 है हमारा। अब देखना ये है कि आप ये इसमें से कितने क्वेश्चन को आंसर कर पाएंगे। रही बात एग्जाम के पैटर्न की, तो यहाँ पे स्पष्ट शब्दों में लिखा हुआ है, देखिए मैं आपको बता भी दे रहा हूँ एक ही बात को, कई बार जितना भी सेट लेके आया मैंने एक ही बात को रिपीट किया है आप लोगों के समक्ष, और वो ये है कि देखो ये बोर्ड का बाबू, बोर्ड का बात है, हमारा नहीं है। लिखा हुआ है कि 1 से 100 तक वस्तुनिष्ठ प्रश्न दिए जाएंगे, जिसमें आपको 4 विकल्प मिलेंगे और 100 प्रश्नों में से 50 प्रश्नों का ही उत्तर आपको करना है, वो भी अपने ओ ओ एम आर सीट में, अर्थात ऑप्टिकल मार्क रीडर में करना है, जिसके लिए आपको टोटल 50 नंबर ही मिलेंगे। इसलिए आपको एग्जाम हॉल में बाबू कितना क्वेश्चन करना है, 50 करना है। लेकिन यहाँ पे चूंकि लाइव चैट में आप 100 का 100 ट्राई कर सकते हो। देखना ये है कि क्या 100 में आप 100 जवाब देने के लिए सक्षम हो या नहीं। रही बात पिछले एपिसोड की अगर बात करें तो चांदनी है, अंतिमा है, आकाश है और अमित है, जो बिल्कुल क्रमवार लगे हुए हैं और कहीं ना कहीं ये लोग मेहनत में है, लगे हुए हैं। हमारा गुड विशेष आपके साथ है, ऐसे ही लगे रहिए, एक न एक दिन मुकाम जरूर मिलेगा। तो चलिए, और साथ ही कहना ये चाहते हैं प्यारों कि अगर चैनल पे मुझे पहली बार देख रहे हो, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें कोई चार्ज नहीं लगता है, ताकि कोई भी और नोटिफिकेशन से आप वंचित ना रहो। इसके लिए आपको क्या करना होगा, बेल आइकन ऑल प्रेस करना होगा। तो चलो पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। मदुरे को यूनानी लोगों द्वारा क्या कहा जाता था? मंदरा, मेदोरा, मदिरा या मंदिरा? सही जवाब बिल्कुल सही है, वो कहा जाता था मेदोरा, सही है। दूसरा क्वेश्चन है, पिकासो किसकी विख्यात कृति है, मतलब किसकी रचना है? द वनियो, द विल्नो या द मदामोलेज द वनियो या द मदामोलेज। पिकासो क्या है, पिकासो किसका उपनाम है? करेक्ट जवाब बताइएगा। और सही जवाब बिल्कुल सही है, मदामोलेज द अवनियो को पिकासो के नाम से भी जाना जाता है। चलो क्वेश्चन नंबर 3 हमारे सामने ये रहेंगे, बिरजू महाराज को तालीम किससे मिली थी? दादाजी से, बाबूजी से, नाना से या चाचा से? बिरजू महाराज को तालीम किससे मिली थी?
सही और करेक्ट जवाब ऐसे ही लगे रहो प्यारो, बिल्कुल सही, बाबूजी से मिली थी उनके। अब चलिए चौथा क्वेश्चन, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर का जन्म किस राज्य में हुआ था? मध्य प्रदेश, बिहार, यूपी, बंगाल, किधर हुआ था? बाबा साहेब अंबेडकर का जन्म बिल्कुल सही है, मध्य प्रदेश महू में हुआ था, बिल्कुल सही है। पांचवा क्वेश्चन, नलिन विलोचन शर्मा द्वारा लिखित कहानी कौन सी है? मछली है, <clears throat> अक्षरों की कहानी, बीस के दांत। नलिन विलोचन शर्मा ने कौन सी कृति लिखी थी? बिल्कुल सही है, बीस के दांत उन्होंने लिखी थी। अब चलो आगे क्वेश्चन नंबर हमारे सामने छठा ये रहेगा, मैक्स मुलर का जन्म कब हुआ था? 1823, 24, 25, 26 कब हुआ था प्यारो? बिल्कुल करेक्ट जवाब आए हैं, इज द राइट आंसर 1823। चलिए अब सर, सर विलियम जोन्स समुद्री यात्रा करते हुए भारत कब पहुंचे थे? अठारह सौ सत्तावन, सत्रह सौ पैंसठ, सोलह सौ अठारह, सत्रह सौ तिरासी। करेक्ट जवाब बताइएगा, बिल्कुल सही है, सत्रह सौ तिरासी में पहुंचे थे, डी को लॉक करेंगे। <clears throat> आठवां क्वेश्चन, अनाम दास का पोथा उपन्यास किस लेखक की है? हजारी प्रसाद द्विवेदी, यतेंद्र मिश्र, अमरकांत, महात्मा गांधी। किसका है अनाम दास का पोथा? और आपको मारने होंगे थोथा, और करेक्ट जवाब होगा हजारी प्रसाद द्विवेदी को लॉक करेंगे हम यहाँ पे। अब चलो क्वेश्चन नंबर नौ हमारे सामने स्क्रीन पे ये रहा, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने निर्लज अपराधी किसे कहा है? डकैत को, चोर को, हत्यारे को या नाखून को? करेक्ट जवाब बताइएगा, बिल्कुल सही है, डी को लॉक करेंगे, नाखून को निर्लज अपराधी कहा है। दसवां क्वेश्चन ये रहेगा, बहुत सही प्यारो, ऐसे ही लगे रहो, जगे रहो, समझे कि ना समझे, क्योंकि मंजिलें उन्हें मुबारक हो, छतें उन्हें मुबारक हो जिन्हें, सीढ़ियाँ उन्हें मुबारक हो जिन्हें छत तक जानी है। हमारी हमारी लक्ष्य तो बाबू आसमां है ना, इसलिए हमें हौसलों से उड़ान भरना है, समझे कि नहीं। दही वाली मंगम्मा किस भाषा में भाषा में अनुवादित है? कन्नड़, संस्कृत, अंग्रेजी, उड़िया। दही वाली मंगम्मा कौन से भाषा में अनुवादित है? करेक्ट जवाब होगा बिल्कुल सही है, कन्नड़ भाषा में अनुवादित है। वैसे बेंगलुरु की कहानी है। ढहते विश्वास कहानी के संपादक कौन है? ईश्वर पेटलीकर, सातकोड़ी होता, श्रीनिवास या सुजाता। ढहते विश्वास, आपका नहीं ढहना चाहिए विश्वास, बिल्कुल सातकोड़ी होता। अब चलिए काला पानी, ये देख रहे हैं ना, काला पानी किसका लोकप्रिय उपन्यास है? सातकोड़ी होता, सुजाता, सांवर दैया, ईश्वर पेटलीकर। आपको करेक्ट जवाब बताने होंगे, बिल्कुल सही है पेटलीकर, अर्थात डी को लॉक करेंगे। तेरहवां क्वेश्चन, अंदर किसी को देखने का नियम नहीं है। अंदर किसी को देखने का नियम नहीं है, किसने कहा? मेट्रन ने, मजिस्ट्रेट ने, परिचारिका ने, डॉक्टर ने। किसने कही थी ये बात? सही करेक्ट जवाब होंगे आपका, बिल्कुल मेट्रन ने कही थी। <clears throat> चौदहवां क्वेश्चन, मंगू को भर्ती कराने के लिए माँ ने किसे पत्र लिखा लिखकर बुलाया था? बड़े पुत्र को, छोटे पुत्र को, बड़ी बहू को या छोटी बहू को? सही जवाब क्या होंगे आपका? छोटी बहू की बड़ी बहू। और करेक्ट जवाब होंगे ना छोटी बड़ी ना बहू बही बड़ी बहू, बल्कि बड़े पुत्र को पत्र लिख के बुलाई थी। पंद्रहवां क्वेश्चन, लक्ष्मी के बड़े लड़के का नाम क्या था? आदित्य, अमित, अमर, अच्युत। क्या नाम था? सही और करेक्ट जवाब बिल्कुल सही है, उसके बड़े लड़के का नाम था अच्युत। चलो सोलहवां क्वेश्चन, स्वच्छा सेवक दल का गठन किसने किया? गुणनिधि, लक्ष्मी, सरपंच या केशव ने? किसने स्वच्छ सेवक दल की स्थापना किया था? जिसका करेक्ट जवाब होगा गुणनिधि, अर्थात ए को लॉक करेंगे। लक्ष्मी कहाँ नौकरी करती, लक्ष्मण कहाँ नौकरी करता था? गलती से मिस्टेक हो गवा, don't fear I am here, घबराने की बात नहीं है। बम्बई, मद्रास, कोलकाता, दिल्ली, बिल्कुल सही है, कोलकाता को करते हैं लॉक सी को। ये क्वेश्चन नंबर है हमारे सामने अठारहवां, मंगू की बड़ी बहन का नाम क्या था? मनु, कुसुम, मिनी, कुमू। मंगू की बड़ी बहन का नाम क्या था? लॉक करेंगे कमू, डी को। किस नदी किस दिन सीता को लगा कि लाइसी बिल्कुल फीकी है? नरसिंह सिंह जी वाले दिन, दुर्गा पूजा के दिन, दीपावली के दिन, होली के दिन। किस दिन लगने लगा था सीता को ये बात? और करेक्ट जवाब होंगे ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे नरसिंह नाहर सिंह जी वाले दिन को। चलिए आ गया क्वेश्चन बीसवा, मछली शीर्षक कहानी के रचयिता कौन है? शुक्ला जी अर्थात विनोद शुक्ला, रामविलास शर्मा, अशोक वाजपेयी, नलिन बिलोचन शर्मा। मेरे लाडलो मेरे सिरो करेक्ट जवाब की है दरकार, ए को लॉक करेंगे Vinod Kumar Shukla is the right answer. Question number रहेगा इक्कीसवां, चार ऑप्शन के साथ ये अमरुद्दीन का नाम किसका था? अमरुद्दीन किसका नाम था? मिट्ठन मियाँ का, बिस्मिल्लाह खां का, अली बख्श का या जमाल शेख का? अमरुद्दीन किसका नाम था? निक नेम करेक्ट जवाब होंगे बिल्कुल सही है, बिस्मिल्लाह खां का नाम यही था। लाडलो आपके सामने क्वेश्चन नंबर सरकता हुआ आ चुका है बाईसवां, महात्मा गांधी के पप्पा का नाम क्या था? करमचंद गांधी, धर्मचंद गांधी, जयशंकर, विद्याशंकर। सही जवाब क्या होंगे? बिल्कुल सही है, करमचंद्र गांधी। तेईसवा, बिरजू महाराज को संगीत नाटक अकादमी अवार्ड कब प्राप्त हुआ था? प्यारो बिल्कुल ऐसे जगे रहो और लगे रहो, थोड़ा सा सेशन को शेयर करते रहो, अपने दोस्तों मित्रों को भी जोड़ते रहो सेशन में, क्योंकि आप मजा नहीं आ रहा है, दो चार लोग और जुड़े रहेंगे बढ़िया रहेगा। शेयर कर लो अपने ग्रुप ग्रुप में, देख लो व्हाट्सएप ग्रुप में जहाँ पे विद्यार्थी हो सकते हैं वहाँ पे शेयर कर लो सेशन को धागा से, दो चार लोगों को और जोड़ लो। तो चलो क्वेश्चन को शुरू करते हैं। बाईसवां क्वेश्चन ये है, बिरजू महाराज को संगीत नाटक अकादमी अवार्ड कब प्राप्त हुआ था? किस उम्र में? सत्ताईस साल, पच्चीस साल, बीस साल, उन्नीस साल। करेक्ट जवाब कि है दरकार, और लॉक करेंगे आपका ऑप्शन नंबर ए, सत्ताईस साल की उम्र में।
चौबीसवां क्वेश्चन, गुरु नानक की पत्नी का नाम क्या था? सुलक्ष्मी, सुलोचना, सरला या सुलोचनी? करेक्ट जवाब और सही जवाब होंगे, बिल्कुल सही है, ए को लॉक करेंगे, सुलक्षणी। ये क्वेश्चन आ गया पच्चीसवां हमारे सामने। सोच क्या रहे हो प्यारो, सेशन को शेयर करते रहो, लाइक करते रहो, कमेंट करते रहो, ठोकते रहो, जगे रहो, लगे रहो। चलो, जाति प्रथा स्वाभाविक विभाजन नहीं है, क्यों? भेदभाव के कारण, शोषण के कारण, गरीबी के कारण, रुचि पर आधार नहीं होने के कारण। जाति प्रथा स्वाभाविक विभाजन नहीं है, किसके कारण? सजनवा तोहरे खातिर क्या हुआ? करेक्ट जवाब बताइएगा, अर्थात लॉक करेंगे डी को, रुचि पर आधारित नहीं होने के कारण। चलिए ये क्वेश्चन देख लीजिए, बड़ी सुंदर है। मदन के लिए क्या खाना मामूली बात थी? दुलार, प्यार, मार, फटकार आम बात था, लतखोर था, लात खाना इसके लिए आम बात हो गई थी। अब रहेगा क्वेश्चन नंबर 27 हमारे सामने। ये मैक्स मूलर ने कालिदास की किस पुस्तक का जर्मन भाषा में अनुवादित किया? मालविका, मालिका अग्निमित्रम, अभिज्ञान शकुंतलम, मेघदूतम, रघुवंशम। करेक्ट जवाब होंगे आपको बताने, लॉक करेंगे आपका पसंदीदा अर्थात सी को, मेघदूतम को किया था। चलो क्वेश्चन नंबर आ गवा हमरे सामने अट्ठाईसवा। बहादुर का पूरा नाम क्या था? शेख बहादुर, दिल बहादुर, दिलन बहादुर या शिव बहादुर? सही जवाब। और निर्मला देवी ने तो इसके अंदर इसके नाम से दिलवे गायब कर लिया था, तो बी को लॉक करेंगे, दिल बहादुर। दिल में से बहादुर निकाल लिया गया था, दिल से बहादुर को निकाल लिया गया था। परंपरा का मूल्यांकन शीर्षक पाठ साहित्य कौन सी विद्या है? कहानी, निबंध, व्यंग, स्मरण कौन सी है? मेरे लाडलो, मेरे शेरों, करेक्ट जवाब होंगे बी को लॉक करेंगे, निबंध is the right answer. Last Satluj क्या था? विद्यालय, शहर, गांव, ईसाई मठ। सही जवाब बिल्कुल सही है, ईसाई मठ था। डी को लॉक करेंगे। बहुत सुंदर जवाब कर रहे हो, बहुत सुंदर आंसर कर रहे हो आप लोग, ऐसे ही लगे रहो प्यारो, बस सेशन को शेयर करते रहो, दोस्तों को भी अपने जोड़ते रहो। आएगा टिकेगा तो ठीक है, नहीं तो अजल गगरी छलकत होगा तो दो चार क्वेश्चन देखेगा, करेगा नहीं, अब ये आंसर ट्राई कर सकता है। कौन सा तुमको बांध के हम रखने वाले हैं, ट्राई करना, कोई फर्क नहीं पड़ता तुमने गलत किया या सही है, चुकेगा नहीं, लगे रहिए। मछली शीर्षक पाठ में खरीदी गई मछली में कितनी मछली जिंदा थी? दो, तीन, चार, पाँच। कई गो मछली जिंदा थी? सही जवाब की हे दरगार, एक को लॉक करेंगे, दो मछली जिंदा थी, तीन खरीदा गया था, दो को जिंदा, एक मरी हुई थी। गुरु नानक ने किस धर्म का प्रवर्तन किया? सिख धर्म, हिंदू धर्म, मुस्लिम धर्म, ईसाई धर्म। गुरु नानक ने बिल्कुल सही है, सिख धर्म का प्रवर्तन किया। रसखान की कृति कौन सी है? प्रेम वाटिका, दोहाकोश, मृच्छकटिकम, पृथ्वीराज रासो। रसखान की कृति है बताने आपको मेरे लाडलो, सुंदर बहार सदाबहार प्रेम वाटिका को लॉक करते हैं।
आ जाओ, क्वेश्चन नंबर आ गया घनानंद के पास। घनानंद किसके सैनिकों द्वारा मारे गए? मोहम्मद शाह, नादिर शाह, औरंगजेब, मोहम्मद शाह रंगीला। सही जवाब की है दरगार मेरे लाडलो मेरे शेरों, बिल्कुल बहुत झकास जवाब कर रहे हो। नादिर शाह, हाजी आप ही के आंसर को हमने लॉक करा, सही है। पैंतीसवा, कवि प्रेम घन के अनुसार कौन सी विद्या पढ़कर लोगों की बुद्धि विदेशी हो गई? छल विद्या, कपट विद्या, विदेशी विद्या, तकनीक विद्या। सही और करेक्ट जवाब मेरे लाडलो मेरे शेरों, सही है। विदेशी भाषा सीख के सब कोई विदेशिया हो गया है, कोई देसिया नहीं बनना चाहता है। गलत है ना, चुकेगा नहीं, जगे रहिए, लगे रहिए, क्वेश्चन लाइक कमेंट ठोकते रहिए। चलिए ये देख लीजिए क्वेश्चन छत्तीस, सफला जिसका तय संयम पिला हिंसा अस्तन्य सुधोतम, प्रस्तुत पंक्ति किस कविता की है? स्वदेशी भारत माता जनतंत्र का जन्म हिरोशिमा। आपको करने होंगे राइट आंसर, बिल्कुल सही करेंगे। भारत माता की जय। सैंतीसवा, ज्ञान अक्षर कविता में किस मनोवैज्ञानिक का आधार लिया गया है? किशोर मनोविज्ञान, स्त्री मनोविज्ञान, बालो मनोविज्ञान, शिशु मनोविज्ञान। अक्षर ज्ञान में लिया गया मनोविज्ञान। बाबू बच्चों की दुख को कौन भला नहीं जानता, क ख ग घ तो कह देता, अंग कहने नहीं आता। बचपन में जब आप छोटे थे आप भी लात खाए थे इसको पढ़ने के लिए। Don't fear I am here. चलो क्वेश्चन अड़तीसवा, हमारी नींद शीर्षक कविता में नींद किसका प्रतीक है? साहस, उम्मीद, प्रसन्न, आलस। हमारी नींद शीर्षक कविता में नींद किसका प्रतीक है, बताइएगा जरा मेरे लाडलों और मेरे शेरों। करेक्ट जवाब किए हैं आप, आलस का है, सही है डी। दही वाला मंगम्मा शीर्षक पाठ में बहू ने सास से समझौता क्यों कर लिया? डर से, प्रेम से, मजबूरी से, शौक से। करेक्ट जवाब, कोई बहू अपने सास से कई को करती है समझौता, जिसका जवाब बिल्कुल से प्रेम से, बचवा उसका था ना, वही प्रेम तो भर दिया, वही बच्चा को जैसे झगड़े थे इन लोगों में। किस लेखक के कथा साहित्य में उड़िया का जीवन गहरी आंतरिकता के साथ प्रकट किया है? सात कोड़ी होता श्रीनिवास सुजाता ईश्वर पेटलीकर। आपको करने होंगे राइट आंसर जी, सात कोड़ी होता। आप भी कर सकते हैं ट्राई, ऐसे ही लगे रहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर आ गया हमारे सामने इकतालीसवा, कौन हल्ला कर बाढ़ से सबको सचेत कर रहे थे? चंद्रा, गुणनिधि, अच्युत, शंकरा, मकरा, सभी। कौन लोग चिल्ला रहे थे? अरे बाढ़ आ गया रे, भागो रे भागो रे, जो भी बचा है हाथ में कमंडल लेके रानू मंडल चल दी है। सही जवाब क्या होंगे? बिल्कुल सही और करेक्ट जवाब डी को लॉक करेंगे। सभी लोगों ने चिल्लाया था बाढ़ आ गया रे भागो बच्चों। चंद्रा भी बोला था, गुणनिधि, अच्युत, शंकरा, मकरा, सब लोग बांध बांध रहे थे। बब्बू पढ़िएगा कहानी, आंसू ना आए आंखों में तो फिर कहिएगा चुकेगा ना। मांगू की प्राकृतिक मौत को माँ क्या मानती थी? बंधन, मुक्ति, छुटकारा, संतोष।
मंगू तो मर गई लेकिन उसकी मौत को माँ क्या मानती थी? सही और करेक्ट जवाब, ये भी आंखों को झझोर देगी, मुक्ति मानती थी कि मुक्ति उसे मिल गया, क्योंकि बहरी भी थी, गूंगी भी थी, पागल भी थी, सब कुछ थी। एस रंगराजन किस लेखक का पूरा नाम है? एस रंगराजन, ह इसका भी मैंने बताया था, सुजाता, सातकोड़ी होता, श्रीनिवास ईश्वर पेटलीकर। आपको करने होंगे करेक्ट जवाब मेरे लाडलो, बिल्कुल सही है। सुजाता का पूरा नाम क्या था? एस रंगराजन, बिल्कुल करेक्ट है। चौवालीसवां, भारतीय लिपियों की कहानी पुस्तक के रचयिता कौन है? भारतीय लिपियों की कहानी कौन है? Ambedkar, Max Muller, Yatindra Mishra, Gunakar Mulle. Correct जवाब की हे दरकार मेरे लाडलो, सही जवाब होंगे। डी को लॉक करेंगे मुल्ले, डी को लॉक करते हैं। आ जाओ पैंतालीसवां क्वेश्चन, हिंदी तथा इसकी विविध बोलियां किस लिपि में लिखी जाती है? देवनागरी, खरोष्ठी, तेलुगु, ब्राही। सही और करेक्ट जवाब कि है दरकार, ए को करेंगे lock, Devanagari is the right answer. छियालीसवां, लेखक अमरकांत ने हाई स्कूल की शिक्षा कहाँ से प्राप्त की? बलिया, छपरा, आरा, बक्सर। हाँ जी, आरा में आए हो तो क्या कर लो, चलो बता दो जरा जवाब इसका भी। सही है, बलिया से किए थे। आई देखो क्वेश्चन नंबर, आप खेल जाओगे। बहादुर कहाँ से भाग कर आया था? भोपाल, नेपाल, बंगाल, तिब्बत। बहादुर भाग के आया था नेपाल अपने घर से। चलिए अड़तालीसवां, बहादुर शीर्षक कहानी के किशोर कौन था? लेखक का पुत्र, लेखक का साला का पुत्र, लेखक के भाई का पुत्र, लेखक का चचेरा भाई। सही और करेक्ट जवाब आपको है बताने, बिल्कुल सही है, लेखक का पुत्र था। रामविलास शर्मा जी का जन्म कब हुआ? दस में, उन्नीस दस, उन्नीस ग्यारह, उन्नीस बारह, उन्नीस चौदह। कब हुआ था रामविलास शर्मा जी का जन्म? रामविलास पासवान नहीं। सही और करेक्ट जवाब मेरे लाडलो, मेरे शेरों, बिल्कुल सही है। सी को करेंगे लॉक, उन्नीस सौ बारह। पचासवा, परंपरा का मूल्यांकन क्या है? निबंध है, कहानी है, नाटक है, उपन्यास, क्या है वैसे? और करेक्ट जवाब होंगे ए को लॉक करेंगे, निबंध इज द राइट आंसर. आ जाओ, जीत जीत में निरखत हो, इक्यावनवा क्वेश्चन, जीत जीत में निरखत हो पाठ के लेखक कौन है? प्यारे एक बात बता दे, ध्यान दीजिएगा कि पचास क्वेश्चन ही आपको फाइनल एग्जाम में मारने हैं, लेकिन यहाँ पे आप सौ क्वेश्चन लाइव चैट में धुआं उड़ा सकते हो, उड़ा ही रहे हो, मजा आ रहा है देख के मुझे भी कि कहीं ना कहीं आप लोग बेहतर आंसर भी कर रहे हो। ऐसे ही लगे रहो, good job, keep it up. बस शेयर करते रहो, लाइक कमेंट करते रहो, थोड़ा सा सेशन को शेयर कर लो ताकि तुम्हारे दोस्त मित्र भी जुड़ जाए इसमें, बढ़िया रहेगा। अगर जुड़े रहेंगे, ज़्यादा लोग रहेंगे तब ना, क्योंकि शेरों के गुफा में आओगे तो शेरबाजी तो करना ही पड़ेगा ना। तो वह शेर दिल कैसा है, जरा सामने अखाड़ा में आओ, पता चले लाइव चैट में कि आप कितने क्वेश्चन का आंसर कर सकते हो। तो चलो पहले आप आंसर करो इसका क्या है।
इक्यावनवा क्वेश्चन, जीत जीत में निरखत पाठ के लेखक कौन है? यतेंद्र मिश्र, महात्मा गांधी, अमरकांत, बिरजू महाराज। लेखक का नाम पूछा है इक्यावनवा का। इक्यावनवा का सही और करेक्ट जवाब होगा बिल्कुल से पंडित बिरजू महाराज। ये देखो बावनवा क्वेश्चन, प्रेम ऐनी श्री राधिका शीर्षक कविता में कवि माली मालिनी किसे कहा है? राम, सीता, शंकर, पार्वती, राधा, कृष्ण, गणेश, लक्ष्मी। सही और करेक्ट जवाब माली और मालिनी कही गई है किसे? राधा कृष्ण को कवि ने कहा है। आ जाओ तिरपनवा क्वेश्चन, गुरु नानक किस मार्ग के कवि हैं? सूफी, निर्गुण भक्ति मार्ग के, कृष्ण भक्ति या राम भक्ति मार्ग की? राम के नाम के बिना सब कुछ बेकार। तो इन्होंने जो प्रवर्तक किया है किस भक्ति धारा के हैं? तो ये है निर्गुण भक्ति धारा के। समझे कि नहीं? आप मान रहे हैं राम भक्ति, बिल्कुल राम का भक्ति तो किए थे लेकिन निर्गुण भक्ति धारा के थे। चौवनवा क्वेश्चन, इन मुसलमान हरिजन पे कोटिन हिंदू वरीय किसने कहा था? इन मुसलमान हरिजन पे कोटिन हिंदू वरीय किसने कहा था? भारतेंदु हरिश्चंद्र, रसखान, भूषण, घनानंद। करेक्ट जवाब बिल्कुल सही है, रसखान ने कही थी। बी को लॉक करेंगे प्यारो। मीर मुंशी ने किस कवि का वध किया था? मीर मुंशी ने रसखान का, घनानंद का, भूषण का, प्रेम घन का। सही और करेक्ट जवाब बिल्कुल सही है, घनानंद का किए थे जो नादिर साहब के सैनिक थे। रामधारी सिंह दिनकर कहाँ के रहने वाले थे? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, बिहार। दिनकर चौराहा को भूलना नहीं, पटना में भी ये चीज देखने को मिलती है। बी को सॉरी डी को करेंगे लॉक। संतावनवा, सुमित्रा नंदन पंत के अनुसार भारत माता किसकी मूर्ति है? उदास माटी की, सुख समृद्धि की, उदारता की या त्याग की? भारत माता किसकी मूर्ति है मेरे लाडलो? सही और करेक्ट जवाब पहचानने होंगे आपको, और वो है उदास माटी की मूर्त है। अंठावनवा क्वेश्चन आपके सामने ये रहेंगे, भारत सौभाग्य किनका प्रसिद्ध नाटक है? कुंवर नारायण, प्रेम घन, अनामिका, जीवनानंद दास। आप हो जाओ पास करके आंसर इसका झकास। करेक्ट जवाब होंगे, बी को लॉक करेंगे, हो गया पास, प्रेम घन सही है। व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं? एक, दो, तीन, चार। सही जवाब की है दरकार, लॉक करेंगे सी को, तीन प्रकार के होते हैं। आ जाओ क्वेश्चन नंबर साठ, अंतपुर का संधि विच्छेद कीजिए। अह जोड़ तपुर या अंतःपुर जोड़ र या अंतः जोड़पुर या अंतः जोड़पुर। करेक्ट जवाब क्या होंगे? संधि विच्छेद की है दरकार और बिल्कुल सही है अंतः जोड़पुर, ये दोनों में जस्ट मार दीजिए, प्लस का साइन अपने आप में सुंदर हो जाएगा। निम्न शुद्ध शब्द क्या होगा? सिंदूर, सूर्य, शासन, वनवास। शुद्ध शब्द ढूंढने हैं, तीन गो गलती लिखा गया है, सही इसमें कौन होगा? आपको करने होंगे बिल्कुल सही वनवास इज द राइट आंसर, क्योंकि सूर्य में तड़कुन होता है, वर्जन ना होता है।
आ जाओ सुरेश कौन सा संज्ञा है? तो बच्चा बच्चा भी इसमें पीएचडी किया है। व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, भाववाचक, समूहवाचक। तो सुरेश बाबू किसी का नाम ना होता है तो उसको कहेंगे व्यक्तिवाचक। सुरेश कहेंगे तो रमेश थोड़े आएंगे। सभा शब्द कौन सा लिंग है? स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, उभयलिंग। सभा शब्द आपके गांव में भी किसी का नाम होगा सभा, तो इसे भी सोच करके देख लीजिए क्या होगा और करेक्ट जवाब ही बताइएगा। बिल्कुल सही है, हमको मालूम था कि आप लोग चले गए थे कहाँ पे। बिल्कुल करेक्ट जवाब, आप पुल्लिंग पे चले गए थे। नहीं रे बाबू, सभा जो है स्त्रीलिंग शब्द है, क्योंकि सभा का कोई रंग रूप नहीं होता है। बुझे कि ना बुझे। यह कविता मैंने लिखी है, रेखांकित शब्द कौन सा सर्वनाम होगा? मैंने। निजवाचक, निश्चयवाचक, पुरुषवाचक, संबंधवाचक। मैंने को रेखांकित किया गया, देखिए यहाँ पे अंडरलाइन किया गया है। कौन सा होगा करेक्ट जवाब आपका? सुर को दिखाना निजवाचक। बिल्कुल मैंने ही पत्र लिखा ना, तो निज बताया गया कि मैंने लिखा है। मोहन आया किस काल का उदाहरण है? मोहन आया किस काल का उदाहरण है? सामान्य भूतकाल, वर्तमान काल, भविष्य काल, संदिग्ध भूतकाल। मोहन आया, बाबू खाया नहीं खाया, बिल्कुल सामान्य भूतकाल है। इससे क्या हो रहा है? भाई बहन को, अरे अरे अरे, अरे, भैया बहनवा लाता लुती करेगा, दोनों में कौन हारेगा कौन जीतेगा। तो जब भी दो गो लड़े आपस में ना जीते, द्वंद्व करने का बी को लॉक करते हैं। प्यारो ऑफलाइन क्लास में ये चीज चर्चा कर चुके हैं हम। धन शब्द का पर्यायवाची बताइए। धन शब्द का पर्यायवाची संपत्ति, तारी, अवधि, हाटक। रे धन संपत्ति न बुझे तो एक ठोकिए ना, इतना दिमाग कई को लगाते हैं। चलिए विधवा दिख रहा है ना, विधवा। विधवा शब्द का विलोम बताइए। बीरत, साधवा, महत या संपद। विधवा मतलब जिसका पति ना हो वो पत्नी होती है विधवा। इसका विलोम बताना है। विलोम समझते हैं ना, मतलब जिसका पति हो इसका विलोम होगा। तो जिसका पति हो उसको क्या कहेंगे आप इन चारों ऑप्शन में? तो आपका दिया हुआ ऑप्शन बिल्कुल सही है, साधवा। विधवा का मतलब क्या होता है? साधवा। अरे अरे यह क्वेश्चन उनहत्तरवा, निम्न में शुद्ध वाक्य कौन सा है? हम तो अवश्य जाएंगे, हम तो अवश्य ही जाएंगे, हमको तो अवश्य ही जाना है, मुझे तो अवश्य ही जाना है। इसमें करेक्ट कौन है? आपको तो सब सही लग रहा है, लेकिन बउआ रे एक गो सही है और वो है हम तो अवश्य जाएंगे और तुम्हें भी ले जाएंगे। एग्जाम देने रे पगला, तुमको गला गोलगप्पा खिलाने पगला गए हो का? बग बुड़ बग। ये देखो झूला शब्द में कौन सा प्रत्यय है? ला आ ला आ। झूला में कौन सा प्रत्यय है? मात्रा बताना है, झूला।
कभी न भूलना। सही जवाब होगा बी को लॉक करेंगे। बुद्धिमान शब्द का स्त्रीलिंग बताइए। बुद्धिमानी, ज्ञानी, बुद्धिमानी, बुद्धिमती। सही जवाब क्या होंगे मेरे शेरों? लॉक करेंगे बुद्धिमती। आप बुद्धिमानी को मार करके हीरो बन रहे थे तो हीरोइन बना दिए ना आपको। चलिए पंचम शब्द का संधि विच्छेद करिए। पांच जोड़ म, पम जोड़ चम और पम जोड़ चम या पन जोड़ चम। सही जवाब की हे दरकार लॉक करेंगे आपका पसंदीदा और खूबसूरत जवाब सी को। ये वाला अनुस्वार नहीं चलेगा, हलंत चलता है, ये बात ध्यान में रखिएगा। रहेगा क्वेश्चन नंबर हमारे सामने तिहत्तरवा। दूध के दांत टूटना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? अनुभवहीन, दांत ना टूटना, दांत जमना, दांत टूटना। दूध के दांत ना टूटना का मतलब क्या होता है? दूध के दांत टूटले नहीं चलते हैं मारा मारी करना, एक थप्पी देगा मुंह में खून ले लेगा, तो ये जवाब होगा ये अनुभवहीन होना। दूध के दांत टूटा नहीं चलता है, चीट करें, डीएमओ उठा के लेकर चला जाएगा तो घर पे जाकर ढिढोरा पीटते रह जाएगा। बुझे कि ना बुझे? चलिए वो उठा के ले जाएगा वो ना जो चोरी के भरोसे जा रहा है। अरे तुम लोग चोरी के भरोसे जा रहे हैं, नहीं रे लगे रहने का। निम्न में कौन सा शब्द सर्वनाम है? सर्वनाम समझते हैं, जो संज्ञा के स्थान पे आए उसका काम करे सर्वनाम कहलाता है। मोहन, आप, कमला, गुड़िया। अरे रे पगला सुनना, मोहना है, कमला है, गुड़ियावा है, तो तीनों नाम है, लेकिन आप देखना उसका प्रतिनिधित्व कर रहा है। आप मने मोहन, मने मोहन मने कमला, कमला मने गुड़िया। आप तुम किसी को भी कह सकते हैं। आज जस्ट जो नाउन का काम करेंगे कहलाता है प्रोनाउन कहलाता है। बुझे किनारे। चलिए देख लो पचहत्तरवा। चार गज मल मल कौन सा विशेषण है? चार गज मलमल संख्यावाचक, परिणामवाचक, गुणवाचक, सर्वनामिक विशेषण। सही और करेक्ट जवाब चार गज मलमल कौन सा विशेषण है? गुण संख परि सर्वतुला संबंध भूले क्या नहीं ना ठोको ना, कौन होगा सही जवाब? लॉक करेंगे बाबू। चार गज मतलब चार तो संख्यावाचक है ना, इसमें भी सोचने वाली बात है। चलो छिहत्तरवा। अनुमति शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? अनुमति का मतलब सहमति होता है। देख लो, असहमत, सहज, अनजान, सहमति, बिल्कुल सही है। डी को लॉक करेंगे। पर्यायवाची पूछा मतलब समान अर्थ देने वाला। पर्यायवाची का मतलब क्या होता है? समान अर्थ देने वाला। आ जाओ, दिख गया तो ठोक दो। रक्षा शब्द का विलोम क्या होगा? भक्षक, भिक्षा, विनाश, वियोग। रक्षा मतलब किसी चीज की रक्षा करते, मतलब आप अपने ज्ञान की रक्षा कर रहे हो, पर क्या करके, प्रैक्टिस करके, तो इसका विलोम करना है तो इसका विनाश ना होगा। विनाश वो लोग कर रहे हैं जो अभी देख लो ललका पियर का में अजुराइल है, समझे? वो लोग अपने ज्ञान का विनाश कर रहा है और तुम लोग क्या कर रहे हो? रक्षा कर रहा है प्रैक्टिस करके, क्योंकि एग्जाम हॉल में जाने से पहले क्वेश्चन से दीदार कर रहा है। बढ़िया है, लगे रहिए।
वास्तविक शब्द में प्रत्यय है कौन? वीक, ईक, इंग, तब कौन सा प्रत्यय है? करेक्ट जवाब क्या होगा? और लॉक करते हैं आपका खूबसूरत जवाब बी को, सही है। निज, गलती से मिस्टेक हो गया, इक है वास्तविक, इक आ रहा है ना, इक, तो प्रत्यय क्या होता है? जो बाद में भाव देता है रे अभाव में। निह उपसर्ग से कौन सा शब्द बनेगा? नियम, निजी, नीति, निःशुल्क। <laughs> अब इससे भी घोर बेइज्जती हम आपका करना नहीं चाहते, इसको क्लियरिटी दे करके निःशुल्क सही है। उपसर्ग बाबू पहले लगता है, प्रत्यय बाबू बाद में लगता है, मात्रा देता है। चल ये देख अस्सी, अस्सी पर कौन फंसी देख लेते हैं। निम्न में नरक शब्द का विशेषण कौन होगा? नरक का विशेषण बुझे कि ना, नरकी, नरकीय, नरकत, नरक्यो। सही और करेक्ट जवाब होंगे बिल्कुल से बी को लॉक करेंगे, नरकीय। निम्न में आंख शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? सुमा, लोचन, अतन, देवारी। आंख को कहते हैं नयन भी नहीं है तो लोचन को मार लो सुलोचन, बबुआ सुलोचना मारा कि नहीं रे लोचना को। ये देखो क्वेश्चन नंबर सुंदर है। बंधन शब्द का विलोम क्या होगा? बंधन का मतलब ये होता है कि बंधन तो हम आपके साथ उस समय से जोड़ कर रखे हैं, काफ़ी लोग आप लोगों में से कुछ जोड़े और आप ही के सामने कुछ आ रहे हैं, जा रहे हैं, आ रहे हैं, जा रहे हैं, मतलब वो हमसे बंधन रहित है, हमसे बंधन में नहीं है, लेकिन आपका हमारा बंधन है। बंधन है तो हम लोग अभी लगे हुए हैं, आप ना मुझे छोड़ रहे ना मैं आपको छोड़ रहा हूँ, मतलब ये बंधन है। और देखो इसका विलोम में वो लोग छुटकारा पा करके भाग गए तो वो लोग मुक्ति चाहते हैं हमसे। अरे हमसे मुक्ति लेके तू क्या करेगा, हम तुम्हारा क्या बिगाड़ सकते हैं? अरे बाबू जा ना, जहाँ घूमना घूम, हमारा इसमें क्या बिगाड़ सकता, सोचना तेरे को है। इसमें तेरा जाता मेरा कुछ नहीं जाता बाबू, सब तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता। कम खाने वाले के लिए एक शब्द बताइए। कम जो खाता है, वैसे आप लोग भी तो कमे खाते हैं, अल्पाहारी हैं। वो तेरी के हम बता दिए, धात तेरी के तो सी को मार देगा। <laughs> बता दिए अल्पहारी, कम खाने वाले को एक शब्द में क्या बोलेंगे? अल्पहारी। अल्प, कम सोने वाले को अल्प निद्रा, समझे। कम बोलने वाले को क्या बोलेंगे? समझे। और कम ज्ञानी को अल्प ज्ञानी बोलेंगे, अज्ञानी बोलेंगे। छात्र शब्द का स्त्रीलिंग बताइए। रे तू लोग छात्र और छात्रा होता है तो छात्र माने लड़का और छात्रा माने लड़की। देख तो कौन से ऑप्शन में छात्रा लिखा है, त्रा लिखा है, डी को लॉक करते हैं। हाई देखिए रा का उच्चारण रा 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 बोलना दो तीन बार रा रा, कौन सा होगा? कंठ, मूर्धा, तालु, दंत, कौन सा कैसे बोला है? रा रा बोलना, अरे बोलना और बताना कहाँ से आ रहा आवाज। मूर्धा से पूरा मुंह में खुल जा रहा, रा, समझा, पूरा सब ऐठा जा रहा है एक के में। अरे देखो छियासी, अकेला दम मुहावरे। अकेला दम मुहावरे का अर्थ क्या होता है? अकेले का दम चाल चलना, याचना करना, धोखा देना, अकेला, अकेला का दम मतलब एक पे सौ है भारी। करना है आपको करेक्ट जवाब, इस पे डी को लॉक करेंगे, अकेला ही होगा, बिल्कुल सही है। हे देखो देवालय, देवालय का मतलब जहां पे देव रहते हैं उसी को क्या कहते हैं? देवालय। समझे कि ना समझे? कौन सा होगा? तत्पुरुष, द्विगु, द्वंद्व, बहुव्रीहि। सही जवाब की करते हैं अपेक्षा, मुझे ना करे उपेक्षा, आंसर दे अपने शब्दों में। तत्पुरुष इज द राइट आंसर। मोर शब्द क्या है? तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज। सही जवाब की है दरकार, बिल्कुल सही है, तद्भव इज द राइट आंसर। अधिकार शब्द में कौन सा उपसर्ग है? अधिकार, अध, अध, अधि, अभी, अधि, दूगो अधि अधि लिखा है, लेकिन कौन रे बउआ टोटो के मारेगा, सही मारेगा। इसमें देख अधि, इसमें देख अधि, तो अधि अधि सेट कर गया, दोनों का मामला फिनिश। मारते हैं सी को लॉक करते हैं। हाय देखो, तूफान शब्द कौन सा संज्ञा है? व्यक्तिवाचक, जातिवाचक, द्रव्यवाचक, समूहवाचक। तूफान। हाँ जी, अंधेरी रात में दिया तेरे हाथ में, और तूफान क्या होगा? तो व्यक्तिवाचक होगा। तूफान आएगा तो ये थोड़े बोलेगा कि रे हवा बह रहा है। तूफान तो चलता है तो बाबू अपना नाम लेकर के नहीं चलता है, उसकी पहचान है तूफान। ऐसे किसी को नहीं, हवा बहेगा तो नहीं बोल सकते कि तूफान है। अबल शब्द का स्त्रीलिंग बताइए। अबल <laughs> अबल का स्त्रीलिंग बताना है। अबली, अबला, अबलाइन, अबलिन। रे बउआ रे पगला, हाय देखना अबला नारी आ गई है तो मारना बी को। मनोहर शब्द का संधि विच्छेद कीजिए। मनोहर शब्द का संधि विच्छेद क्या होता? मेले थेलो बता दो, कलेक्ट दबाव। बिल्कुल सही है। मनोजड़ हर, मनह जोड़ हर, माँ जोड़नो हर। ये बाबू संस्कृत में तुमको हम बताए थे, अब इससे ज़्यादा तुमको हिंट नहीं दे सकते हैं। ऑफलाइन क्लास सैटरडे दिन याद करो, तुमको हम बताए थे, भूलने का नहीं, ठोक देने का। Just answer the question is the right answer is here. मनह जोड़ हर, जब भी ओकले होता है तो ओकले के लिए बाबू क्या बोले थे? दो हलंत बोले थे कि ना बोले थे? याद आया कि ना आया? नया तो छोड़ो। संधि के कितने भेद होते हैं? कई गो संधि होता है, एक दो तीन चार, स्वर संधि, व्यंजन संधि और आता है विसर्ग संधि। हिंदी में पूछा है, कोई बात नहीं, आप भी बंगला में जवाब दे सकते हो। ना बदला था, ना बदला है, ना बदलेगा। आगे नाथ ना पीछे पगहा, बीच खेत में नाचे गधा। अरे हम आगे बढ़ गए का? आगे नाथ ना पीछे पगहा, अब बीच खेत में नाचे गधा। समझे कि ना समझे?
करेक्ट बताइएगा इसका अर्थ क्या होगा। मूर्ख धनवान, पीछा ना छोड़ना, काम ना जानना, किसी तरह की जिम्मेवारी का ना होना। करेक्ट जवाब करेंगे आपका लॉक, बिल्कुल पसंदीदा जवाब डी को लॉक करेंगे, सही है। किसी काम का आगे नाचना पीछे पगहा बीच खेत में नाचेगा, वो है बात हुआ। मुख चंद्र शब्द कौन सा समास होगा? मुख चंद्र, मुख है जिसके चंद्र के जैसी, अर्थात कर्मधारय द्विगु तत्पुरुष द्वंद्व। सही और करेक्ट जवाब मेरे लाडलो, ए को करेंगे लॉक। तीसरे आदमी का मुख चंद्र जिसके मुख चंद्रमा के समान हो, अर्थात लक्ष्मी, बिल्कुल सही है। इज्जत का शब्द कौन सा होगा? स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, उभयलिंग कौन सा होगा? इज्जत बाबू महंगी होती है, जो आसानी से ना मिले उससे कुछ और ना, इज्जत समझता है ना, इज्जत ले लेना, इज्जत इतना आसान है, तो पुल्लिंग मारिए ना। ये देखो क्वेश्चन नंबर संतानवे हमारे सामने आ चुका है। त का उच्चारण, त बोलो, त त उच्चारण स्थान बताओ, मुर्दा होगा, दंत होगा, कंठ होगा, ओष्ठ होगा, क्या होगा? मूर्धा। रे पगला बताओ ना, तो बिल्कुल सही है, दंत से ना बोलते त त, देखना जीभ सट गया तालू में तो त बोलेंगे, बिल्कुल सही है। तालाबे सब ही एगो आता है। आ जाइए, बजरिया थाना से फरमाइश पे आया है क्वेश्चन नंबर ये हमारे सामने, और लॉक करेंगे आपका क्वेश्चन नंबर अंठानवे। बेमन शब्द कौन सा समान होगा? बेमन, देखो ना इसका कोई मतलब ही नहीं निकलता, अलग अलग इसका कोई टुकड़े नहीं हो सकता है, सीधी सी बात रख दी गई है। जब भी इस तरह के समास आ जाए कुछ मत सुनना, कर्म धार्य को मार देना। बेमन रे मनवा। आई देखो निन्यानवे, स्नेह को मगरा रेखांकित शब्द कौन सा कारक है? को करता नहीं, कर्म को कर्ण से हो तरीका नहीं बोलेंगे आप, आगे बुझिए आप, कर्ता कर्म करण संबंध कौन सा होगा? फरियाद दीजिए, बिल्कुल संबंध। हाँ राम का गाय रा, काके के कुके न बुझे। व्यायाम शब्द का संधि विच्छेद कीजिए। व्यायाम भी जोड़ आयाम, बे जोड़ आयाम या बे जोड़ आयाम, या फिर ये देख लो डी नहीं दिख रहा है, दिख जाएगा वह जोड़ आयाम। सही और करेक्ट जवाब होंगे आपका, लॉक करेंगे आपका सुंदर और खूबसूरत जवाब ए को लॉक करेंगे, बी जोड़ आयाम, सही है। अब लाडलो मेरे शेरों कहना ये चाहते हैं, हैज मारो बिना स्पेस के अपना नाम लिखो और मेरे पास सेंड करो, क्योंकि इसके बाद जो भी लेके आएंगे अभी मैथ से करना बाकी, हम जानते हैं कि बाकी है, हम चाहते हैं कि मैथ से जितना नज़दीक रहेगा ना, क्योंकि उसके लिए तो हम अपना चेहरा भी आपको दिखाएंगे, क्योंकि उसको कुछ स्क्रीन रिकॉर्डिंग से होगा तो उसको करेंगे, नहीं तो हम उसको बोर्ड पे डील भी करेंगे, difference objective subjective A to Z सबको रिकवर करेंगे। बाबू मैथ से संस्कृत से पार हो गया तो भारत माता की जय जरूर बोले ना, और हमें बस यही बताते रहना, चार सौ प्लस जब नंबर आ जाए मिठाई खिलाना ना भूलना, हक बनता है इतना मेरा। ठीक है, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद।